हेलो गाइस आपका सवगत है बैड बॉल में तो आज हम आई पेल 22 की सबसे पहले टीम जैने सुपर किंग्स का हम स्कॉर्ड रिब्यू करने जा रहे हैं तो मैं आपको उसके टीम की जान करी दूँगा कि इनकी क्या मजबूत इनकी पर्चे हैं क्या कमजोर पक्षे हैं और क्या इनकी प्लेंग लेमिन हो सकती है इस बार के आई पेल में तो देखते हैं तो पहले इनके इन्होंने अपनी टीम पिछले साल थोड़ा अच्छा प्रशन नहीं कर पाई थी तो इस साल उन्हें कुछ नएक प्लेयर भी जोड़े हैं तो पहले इनकी स्कॉट डिख लेते हैं आगे तब इनकी कमिया और तागत देखेंगे तो इनकी बैटिंग में इनके पास अजिंके राड़े, अंबदी राइडू, कॉनवे, एमेस दौनी, जितुराज रायकवाट, साइक रसीद और सुवारंसू, सिनापती जैसे बल्ले वाजे और लाउंडर में इनके पास अजे मिंडल, बेन स्टोक्स, भकत बर्मा, डुएन पिटोरियर्स, मोईन अली, मिचल सेंडन, राजबर्धन, रविंदर जडेजा, और सिर्म दुवेक जैसे और लाउंडर भी है बॉलिंग में इनके पास दीपक चहर, काईल जैविंसन, महेश दिक्षना, मुकेश चौधरी, परशान सुलंकी, स्रेमर जीट सिंग, और सुषा देश पांटे याईसे बॉलर भी है इनके टीम देखने में तो अच्छी लग रही है, लेकि इनके टीम में कुछ कमजूरिया भी है तो आईए इनकी कमजूरिया पर नज़े डालते हैं पहले कमजूरिया है, इस्पिरियंट डेपार्ट्पेंट में आप्शन्स की कमी महीश दिक्षना और जड़ेया और पार्ट्पेंट मुईर अली के लाबा, इनकी टीम में कुछ ज़्यादा अनुवभी यार एक्स्पिरियंस बॉलर नहीं है चैनली यासे पिछ हमेशा ही इस्पिनर इस्पिनर फ्रेडेंटी रही है तो अगर किसी इन टीम में तर किसी कोई इंजरी हो जाती है तो इनकी बॉलिंग पर जहाद दवावाएगा दूसरी कमी है इनके पास, ओबर्सी स्टेज गेंदवाजों की कमी होना काईल जेवेंशन के इलावा इनके पास कोई भी अच्छा ओबर्सी स्टेज गेंदवाज नहीं है और अगर हम काईल जेवेंशन को प्लेइंग लेवेंट में खिलाएंगे तो इनकी बैटिंग थोड़ी कमजीर हो जाती है तो उसे हम प्लेइंग लेवें देखेंगे तीसरा उप्शन है कि बैटिंग टुक्स पर जादा निर्वर होना बैटिंग इस साल बलकव जीद के आएं उनका कॉंफिडेंस भी अलग है मगर लेकिन वो इस टीम की तागर से जादा कमजूरी भी हो सकते हैं क्योंकि वह बैटिंग भी जादा अच्छा करते हैं और बोलिंग पर भी और अकर उन्हों इन मैंसे किसी में भी वह खराब करते हैं तो इनकी टीम पर जादा अस्थर पड़ेगा धौनी की एज जे मैं बात मैं कहना चाता नहींजा लेकिन मुझे पॉइंट चुनना पटवा है कि जिस परकार धौनी खिलने हैं जी उनका आखरी आई पर होगा लेकिन अगर इस समय धौनी बिल्कुल मिडल ओडर में बैटिंग करने आते हैं कर जाता है उनकी लूंझे योङ यो घौनी योजाता ओपर बैटिंग करे टो जाता है अच्छी और जाता बैटिंग कर पाइंगी neither अब अब होंसे वह बावरमिंसग ठूड़ी I hear से आती आते हैं उन्हें ठोट 10 देके वो बैटिंग करते हैं और तब वो हिट लगाते हैं तो यह भी कमजूरी है पर आएए इनकी तागत पर भी नज़े डालते हैं कि पर पहला प्वाइंट है इनके पास बेंट स्टोग्स मैंने कहा था कि इनकी कमजूरी है लेकिन यह इनकी तागती हो सकते हैं क्योंकि एक लाजवा बॉलर भी है लाजवा बैस्में में हो और लाजवा फिल्डर भी यह जह 3 इंवन है अगर अगर वैटिंग से नाच ले हैं तो अपनी balling से मैझेता सकते हैं अगर betting दोन से नाच लेहने है तो फिल्लिंग से मैझेता सकते हैं तो वह एक बहुत अच्छे option की तरह है इनकी टीम में आयांगे और एक wise captain का role भी अच्छा नवा सकते हैं दूसरा point है इनकी स्टॉंग पॉइंट है कि इनके पास बैटिंग ओडर टॉप ओडर में बहुत ऑप्शन है इनके पास अजिंगे रारे अमती राइड्यू दूइन कौन वे और और एमेस धोनी और तो मुहीन अली इन जैसे प्लेयर हों कि वेसे इनका टॉप ओडर बहुत जाता है और इनकी टॉप ओडर ऐसा है कि वो अपने आप इतने स्कोर मना सकते हैं कि वो दूसरी टीम को होपलेस कर सकते हैं तीसरा पॉइंट है धोनी एस कैप्टन आप जानते हैं धोनी जिस बग कैप्टन हरेंगे उस समय किसी कोई टेंसल लेंगे वो धोनी कुछ ऐसा ही करतेते हैं जो कोई नीक सूच पात है तो आज चलिएंगे प्लेयंग 11 भी देख लेते हैं जाते जाते ट्लेइंग लेंग मेरे इसाफ से रित्वाज गायकवाड कॉनवे मुएन अली अंबती राइडू बेंश टूक्स एमे सोनी रविन जडेजा श्वयम दुवे महिस ठिक्षना दीपक चहार मुकेश चोधरी होगी अगर अगर मैं काल जैक्षन जैमिन संग को खलाऊंगा त होगी बहुत अच्छे स्नर है जो इस टीम चैनली की पिछ का लुफ्ट उता सकते हैं लेकिन अगर मैं मुएन अली को हटा देता हूँ कायल जैक्षन की स्पिन की कमी हो जाएगी तो यसलिए मैं कायल जैक्षन को अभी तो निट लंग और सुबात के मैच में तो यह मेरा ट स्पिन की बेल को बजानों ना भूले क्योंकि आपका स्पोर्ट रहेगा तो मैं और टीनू का भी रिव्यू कर पाऊंगा जैहिंद बंदे बातरम